जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे और बहुत खुश होंगे। तो आज की जो वीडियो है वो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मुझे एक रिक्वेस्ट आई थी कि मैम मैं प्रेग्नेंट हूँ और मेरा फर्स्ट ट्राइमेस्टर चल रहा है, तो प्लीज़ ट्रैवलिंग रिगार्डिंग आप एक वीडियो बनाइए या ट्रैवलिंग के बारे में फर्स्ट ट्राइमेस्टर के ड्यूरिंग फर्स्ट ट्राइमेस्टर आप ट्रैवलिंग के बारे में कुछ बताइए। तो मैं आप लोगों को सबसे पहले क्लियर कर देना चाहती हूँ कि जो भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी वो एज अ प्रोफेशनलिस्ट कुछ भी मैं आप लोगों को नहीं बता रही हूँ। मैं जस्ट अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। हमारे घर की जो बड़ी बुढ़िया है, मेरी सासू माँ है या मेरी दादी सास है, मेरी नानी है, मेरी मम्मा है, उनके अकॉर्डिंग क्या क्या चीज़ों की हमें सेफ्टी रखनी चाहिए और क्या क्या चीज़ों का हमें फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ध्यान रखना चाहिए, वो सिर्फ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को इसी वे में लीजिएगा, as a professional as a professionalist adviser आप इस वीडियो को बिल्कुल मत लीजिएगा, ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से। ट्राइमेस्टर किसी भी प्रेग्नेंट लेडी का एक बहुत सेंसिटिव टाइम माना जाता है। इस टाइम पे कहा जाता है कि पहले तीन महीने तक आपको किसी के साथ ये बात शेयर नहीं करनी चाहिए कि आपने कंसीव किया है, ऐसा माना जाता है। ये सब बातें बोलने से पहले आप लोगों को मैं एक चीज़ और बोल देती हूँ कि मैं अंधविश्वास की कोई बात नहीं कर रही हूँ। मेरी जो मेंटेलिटी है वो ये है कि मानो तो सब कुछ है, नहीं मानो तो कुछ भी नहीं है। पढ़े लिखे लोगों को भी कहीं ना कहीं कभी ना कभी इन सब चीज़ों पे विश्वास धीरे धीरे होने लगता है जब पढ़े लिखे लोग इन सब चीज़ों को एक्सपीरियंस करते हैं। पहले इतना एजुकेशन नहीं था, इतने डॉक्टर्स नहीं थे, जो हमारे पूर्वज हैं, हमारे बड़े बूढ़े हैं, वो इन्हीं चीज़ों पे या इन्हीं बातों पे चलते हुए उन लोगों ने अपनी जो जिंदगियां हैं वो बिताई हैं। उन्होंने बहुत सारा टाइम देखा है, तो उसी बेसिस पे वो हमें ये सब चीज़ें सिखाते हैं। तो मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोल रही हूँ कि आपको ये सब चीज़ें फॉलो करनी चाहिए, आपको ये सब चीज़ें माननी चाहिए। मैं बिल्कुल भी किसी को प्रेशराइज नहीं कर रही हूँ। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप प्लीज़ फॉलो कीजिएगा, अगर आपको नहीं अच्छा लगता है तो एज अ एंटरटेनमेंट आप मेरी वीडियो को देख के और छोड़ दीजिएगा, लेकिन लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर अच्छी लगे तो। एंड चैनल अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा वीडियो देखने के साथ साथ। सो, जैसा मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। इस टाइम पे माना जाता है कि हमें ट्रैवलिंग नहीं करनी चाहिए। क्यों नहीं करनी चाहिए? किसी कोई अंधविश्वास इसके पीछे नहीं है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में इसलिए हमें Travel नहीं करना चाहिए क्योंकि ये टाइम बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है, ये टाइम बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। इस टाइम पे आपका जो एग होता है वो फर्टाइल हो रहा होता है, डेवलप हो रहा होता है।
माना जाता है कि अगर आपका कहीं ऊंचे नीचे में पैर आ जाता है, सपोज कि आप बाइक से जा रहे हैं, बाइक अगर किसी ब्रेकर पे जंप कर गई है, अगर किसी गड्ढे में जंप कर गई है, गड्ढे में धपाक से घुस गई है, तो उस टाइम पे मिसकैरेज होने का खतरा बढ़ जाता है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में सबसे ज़्यादा मिसकैरेज के चांसेस होते हैं, इसलिए डॉक्टर्स भी, अगर कोई डॉक्टर्स को कॉम्प्लिकेशन दिखता है तो हमें एडवाइस करते हैं कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आपको Travel बिल्कुल भी नहीं करना है। हमारे जो बड़े बुजुर्ग होते हैं, हमारी जो सास होती हैं, दादी सास होती हैं, जब उनको ये पता चलता है कि हाँ हमारी बहू ने या बेटी ने कंसीव किया है, तो वो भी हमें रेगुलर बोलती हैं धीरे धीरे चलना है, पाँव संभाल के चलना है, सीढ़ियों को भाग के नहीं चढ़ना है, सीढ़ियों से कूद कूद के नहीं उतरना है, बहुत जल्दी जल्दी नहीं उतरना है। तो इन सब चीज़ों के पीछे कोई अंधविश्वास नहीं होता है। इन सब चीज़ों के पीछे सिर्फ यही रीज़न होता है कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में मिसकैरेज के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। चीज़ें सारी वही हैं, बातें सारी वही हैं, सिर्फ और सिर्फ देखने का नज़रिया हम लोगों का चेंज हो गया है। जैसे जैसे लोग एजुकेटेड होते जा रहे हैं वैसे वैसे चीज़ों को देखने का नज़रिया बदलता जा रहा है, बाकी चीज़ें सारी सेम हैं। सपोज कि आप गाड़ी से भी Travel करती हैं तो उसमें भी यही होता है, बाई चांस अगर ब्रेकर से गाड़ी कूदती है या अचानक से कोई गड्ढा आ जाता है तो आपको झटका लग सकता है, जिसके कारण आपके पेट में दर्द हो सकता है, मिसकैरेज हो सकता है या आपको और भी कोई कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर, मेरा जो फर्स्ट प्रेगनेंसी का फर्स्ट ट्राइमेस्टर था, सेम कंडीशन मेरे साथ हुई थी। मैं मुझे थर्ड मंथ में कॉम्प्लिकेशन आ गया था। मैं जस्ट इसलिए आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में हालांकि पूरी प्रेगनेंसी आपको वेट नहीं उठाना है, लेकिन फर्स्ट ट्राइमेस्टर में भी आपको ये नहीं सोचना है कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, अभी तो आ, बे, बेबी डेवलप भी नहीं हुआ है तो हम कुछ भी कर सकते हैं। नहीं, आपको वेरी फर्स्ट डे से ही अपना पूरा ध्यान रखना है। बॉडी में चेंजेस होने शुरू हो जाते हैं from the very first day, तो आपको वेट नहीं उठाना है, आगे झुक के कोई भी काम नहीं करना है, उकड़ू नहीं बैठना है। आप अगर बैठते हैं तो आपने फट्टा लेके बैठना है, डायरेक्ट आपने नीचे नहीं बैठना है। या तो चेयर पे बैठे, या तो फट्टा लेके बैठे, या तो मुड्ढी लेके बैठे। ट्रैवलिंग में भी जितना हो सकता है आपको फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ट्रैवलिंग अवॉइड करना चाहिए, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको कहीं जाना ही है, तो आप जब आ, गा, गाड़ी से जाते हैं या बाइक से जाते हैं या कोई भी कन्वेंस है आपके जाने का, तो कोशिश कीजिए कि उसकी स्पीड बहुत कम हो, ज़्यादा स्पीड में आप Travel ना। एंड मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैम आप प्लीज़ अपनी प्रेगनेंसी शेयर कीजिए, आप अपनी प्रेगनेंसी शेयर कीजिए। तो मैं आप लोगों के साथ छोटी छोटी वीडियोस के थ्रू अपनी ही प्रेगनेंसी शेयर कर रही हूँ।
अपने ही जो एक्सपीरियंस है वो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, लेकिन किसी दिन मौका मिलेगा तो मैं डिटेल में आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। फ़िलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऑल नोटिफिकेशन वाली बेल आइकन के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलती हूँ आप लोगों को एक नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक सभी को जय माता दी।